Hi everybody, आज आप देख रहे हैं Learnex, जहां पर हम सीखते हैं english through hindi और मेरा नाम है Michelle. आज मैं आपके लिए लाई हूँ एक डाउट क्लास। जी, डाउट क्लास का मतलब है वो क्लास जिसमें स्टूडेंट्स अपने डाउट्स एक्सप्रेस करते हैं। वेल, आज स्टूडेंट्स ने अपना क्या डाउट एक्सप्रेस किया? आज स्टूडेंट्स ने अपना ये डाउट एक्सप्रेस किया है कि can और could में क्या फ़र्क है। वेल, आई थिंक आपने इस पर ऑलरेडी बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी कि can और could में क्या फ़र्क है, पर आज मैं आपको सिखाऊंगी कि can और could को हम अलग-अलग तरीके से कैसे यूज़ कर सकते हैं और हम इनको कंपेयर भी करेंगे। और इतना ही नहीं, जैसे कि आप बोर्ड पे देख सकते हैं, मैं आपको बहुत सारे एग्जाम्पल सेंटेंसेस भी देने वाली हूँ और इनमें डिफरेंस बताने वाली हूँ। तो आइए शुरुआत करते हैं। तो देखते हैं अपना पहला sentence, I can speak English, मतलब मैं English बोल सकता हूँ। ये मेरी खासियत है, मेरी क्षमता है। तो जब मैं अपनी क्षमता की या फिर अपनी कैपेबिलिटी की, एबिलिटी की बात करती हूँ तो मैं can का इस्तेमाल करूँगी। एबिलिटी का मतलब होता है कुछ करने की क्षमता। और इसी के साथ देखते हैं अपना नेक्स्ट सेंटेंस जो है could में, I could play the piano. Well दोस्तों, आप जानते होंगे कि could जो है can का पास्ट फॉर्म है, like we say can, could, could, right? तो ये वर्ब का सेकंड फॉर्म है। जब हम किसी वर्ब को सेकंड फॉर्म में यूज़ करते हैं, इसका मतलब यह है कि हम उसको पास्ट के लिए यूज़ कर रहे हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस सेंटेंस में हम अपनी प्रेजेंट एबिलिटी यानी इस समय की क्षमता के बारे में बात कर रहे हैं, और इस सेंटेंस में हम अपनी पास्ट एबिलिटी यानी पास्ट की क्षमता के बारे में बात कर रहे हैं। तो बेसिकली हमारा ये वाला सेंटेंस जवाब दे रहा है मैं क्या कर सकता हूँ, I can speak English. मैं क्या कर सकता था, I could play the piano. तो क्या आप पियानो अभी भी बजा सकते हैं? No. According to this sentence मैं पियानो बजा सकता था, पर मैं अब पियानो नहीं बजा सकता हूँ। Okay, now let's look at our next sentence, can I borrow your pen please. Well, आपको ये सेंटेंस कैसा लग रहा है? मुझे लगता है जो व्यक्ति ये सेंटेंस यूज़ कर रहा है, ये सवाल यूज़ कर रहा है, वो किसी से परमिशन मांग रहा है। तो इसका मतलब है हम can को परमिशन मांगने के लिए यूज़ कर सकते हैं। Can I borrow your pen please. अब ज़रा फ़र्क सुनिए, मैं बोल रही हूँ can I borrow your pen please, और यहाँ पे मैं कह रही हूँ could I use your bathroom please. आप खुद ही बता सकते हैं दोनों में क्या डिफरेंस है।
ये बहुत नॉर्मल और मे बी थोड़ा सा रूड साउंड करता है, जिसमें कि ऐसा लगता है कि आप किसी से बहुत पोलाइटली परमिशन नहीं मांग रहे हैं, पर बहुत अथॉरिटी यानी ऑर्डर की तरह परमिशन मांग रहे हैं। पर यहाँ पे जब आप could use करते हैं, इसका मतलब है आप बहुत पोलाइटली किसी से परमिशन मांग रहे हैं। इन दोनों में एक और डिफरेंस है। Can I borrow your plan pen please को आप इनफॉर्मल सिचुएशंस में यूज़ कर सकते हैं, यानी अनौपचारिक। जैसे आप अपने दोस्त से बात कर रहे हैं तो आपको Could बोलने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप उनके साथ बहुत कंफर्टेबल हैं। तो आप कहेंगे hey buddy can I borrow your pen please, hey can I get your shirt for the weekend, क्या तुम मुझे अपनी शर्ट दे सकते हो पहनने के लिए वीकेंड पर। पर जब आप अपने बॉस से बात करेंगे तो आप ये नहीं कहेंगे can I use your bathroom please, क्योंकि वो एक फॉर्मल सिचुएशन है, यानी औपचारिक सिचुएशन है। तब आप कहेंगे could I use your bathroom please, could I meet you at three o'clock. इस तरीके से आप उनसे परमिशन मांग रहे हैं। तो ये भी परमिशन के लिए यूज़ होता है, but more polite and formal. और can को हम परमिशन के लिए तब यूज़ करते हैं जब हम किसी इनफॉर्मल सिचुएशन में हो, यानी किसी क्लोज फ्रेंड से या किसी कॉलीग से बात कर रहे हैं, अनौपचारिक। ओके, मूविंग ऑन, हमने अभी तक देखा है कि हम can और could दोनों को ही एबिलिटी के बारे में यूज़ करने के लिए बात कर सकते हैं, परमिशन के लिए बारे के बारे में यूज़ करने के लिए बात कर सकते हैं। हमारा अगला सवाल है can you help me. Well, can you help me का मतलब है आप किसी से रिक्वेस्ट कर रहे हैं। तो जब आप किसी से रिक्वेस्ट करेंगे आप उन्हें कहेंगे can you help me, क्या तुम मेरी मदद कर सकते हो। और यहाँ पर आप कह रहे हैं could you pass me the salt. तो यहाँ पर भी आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं, but again the main difference is politeness. ये थोड़ा इनफॉर्मल है, लेस पोलाइट है, ये मोर फॉर्मल है, मोर पोलाइट है। तो इस सेंटेंस में और इस सेंटेंस में ये फ़र्क है कि इसको हमने यूज़ किया किसी से परमिशन मांगने के लिए, यानी कि अनुमति मांगने के लिए, और इसको हमने किया किसी को रिक्वेस्ट करने के लिए। अब देखते हैं अपना अगला sentence, it can get very cold tomorrow. तो इस सेंटेंस में हमने टुमारो वर्ड का इस्तेमाल किया, यानी कि आप समझ गए हैं कि ये सेंटेंस फ्यूचर के बारे में है। तो क्या मुझे पता है कि कल बहुत सर्दी होगी या मैं गेस कर रही हूँ? वेल, फिर से सुनते हैं, it can get very cold tomorrow. Hindi में हम कहेंगे इसे कल बहुत सर्दी हो सकती है, जिसका मतलब है कि मैं गेस कर रही हूँ। गेस को हम इंग्लिश में प्रिडिक्शन भी कहते हैं।
तो जब भी कभी हम फ्यूचर के बारे में प्रिडिक्शन करते हैं तो हम can का इस्तेमाल करते हैं और फ्यूचर वर्ड के साथ। ओके, अब देखते हैं इधर, you could have broken your leg. तो अगर आप यहाँ पे could apostrophe V E को देख रहे हैं, ये एक्चुअली है could have. तो अगर आप ये सेंटेंस किसी को बोल रहे हैं, आप उनसे नेचुरली पास्ट के बारे में बात करें, क्योंकि मैंने आपको बताया है कि could को हम पास्ट से रिलेटेड यूज़ करते हैं, तो ये तो क्लियर है कि ये सेंटेंस पास्ट के बारे में है। अब अगर कोई आपसे कहे, अरे पता है मैं उस दिन कितनी ज़ोर से गिरा, मेरे सिर पे इतनी चोट आई और मेरे पैर पे भी बहुत दर्द हो रहा है, तो आप उन्हें कहेंगे, अरे तुम्हें ध्यान से चलना चाहिए था, तुम अपनी टांग तोड़ सकते थे उस दिन। Oh you should have walked carefully, you carefully, you could have broken your leg. यानी कि तुम उस दिन अपनी टांग तोड़ सकते थे, अपना पैर तोड़ सकते थे, ऐसा हो सकता था, पर क्या ऐसा हुआ? जी नहीं। ये पास्ट की possibility है, यानी कोई ऐसी चीज़ जो हो सकती थी बट थैंकफुली हुई नहीं। तो पास्ट की possibility के बारे में बात करने के लिए भी आप could का इस्तेमाल करते हैं। तो अब हम जानते हैं कि इन दोनों में क्या फ़र्क है। Can को आप यूज़ करेंगे जब आप फ्यूचर के बारे में कोई possibility बताना चाहते हैं, और could को आप तब यूज़ करेंगे जब आप पास्ट की किसी possibility के बारे में बताना चाहते हैं जो हो सकती थी पर थैंकफुली नहीं हुई। ओके, अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अपना next sentence. Can I carry your bags? क्या आपको लगता है ये परमिशन या रिक्वेस्ट है? अब आप किसी से रिक्वेस्ट तो नहीं करेंगे ना कि लाओ मुझे अपना बैग दे दो, राइट? अगर आप किसी किसी से कह रहे हैं लाओ मुझे अपना बैग दे दो, तो आप उनको ऑफर कर रहे हैं। जैसे कि आप किसी को कह सकते हैं, क्या मैं तुम्हारे लिए कॉफ़ी का एक कप ला सकता हूँ? Can I get you a cup of coffee? वहाँ पे भी आप किसी को ऑफर कर रहे हैं। तो can को हम यूज़ करते हैं ऑफर करने के लिए। अब देखते हैं अपना next sentence, we could go for a movie if you like. अगर तुम्हारा मन है तो हम एक मूवी पर जा सकते हैं। वेल, ये कैसा साउंड कर रहा है? ऐसा नहीं लग रहा मैं किसी को मशवरा दे रही हूँ। जी हाँ, मैं यहाँ पे किसी को मशवरा दे रही हूँ, यानी मैं किसी को सजेशन दे रही हूँ या फिर एडवाइस दे रही हूँ। एडवाइस से ज़्यादा ये सजेशन है, क्योंकि यहाँ पे आप इमेजिन कीजिए कोई ऐसी situation है जहाँ पे मैं अपने फ्रेंड से बात कर रही हूँ, मेरा फ्रेंड कह रहा है अरे यार मैं बहुत बोर हो रहा हूँ, I am getting so bored. तो आप उन्हें जवाब में कह सकते हैं, हाँ हम मूवी पर जा सकते हैं, we could go for a movie if you like. तो ये एक सजेशन है, यानी अगर तुम बोर हो रहे हो तो हम ऐसा कुछ कर सकते हैं ताकि तुम बोर ना हो। और इसी के साथ पहुंच गए हम अपने लास्ट टू sentences पे। तो ये है you can't go to the party. ज़रा ध्यान से सुनिएगा मैंने ये कैसे बोला है, you can't go to the party. और यहाँ पे कांट जो है इसका मतलब है can not.
तो मैं कहूँगी you can not go to the party, मतलब तुम पार्टी में नहीं जा सकते हो। तो ये आपको कैसा साउंड कर रहा है? बहुत पोलाइट है क्या? नहीं, ये काफ़ी रूड है। इसका मतलब है मैं किसी को ऑर्डर दे रही हूँ, मैं मना कर रही हूँ कि तुम पार्टी में नहीं जा सकते हो, राइट? तो हम can not को तब यूज़ करते हैं जब हम किसी को परमिशन नहीं देना चाहते हैं, नो परमिशन। इसको हम ये भी कह सकते हैं you are not allowed to go to the party, यानी मैं तुम्हें पार्टी में जाने के लिए परमिशन नहीं दे रहा हूँ, या फिर you can not go to the party. तो ज़रा यहाँ पे देखिए दोस्तों, can को हम परमिशन मांगने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं और can not को हम परमिशन ना देने के लिए यूज़ करते हैं। तो ये है एक डिफरेंस जिस तरीके से आप can को यूज़ कर सकते हैं। और इसी के साथ हम देखते हैं अपना लास्ट सेंटेंस जो है could के ऊपर। If we had some oranges, अगर हमारे पास कुछ संतरे होते, I could have made you some juice, या फिर I could make you some juice. अगर हमारे पास कुछ संतरे होते मैं तुम्हें जूस बना के दे देता। पर क्या हमारे पास संतरे हैं? नहीं। क्या मैं तुम्हें जूस बना के दे सकता हूँ? नहीं। इसका मतलब ये काल्पनिक सिचुएशन है। काल्पनिक का मतलब है इमेजिनरी। वो इसलिए क्योंकि इस सेंटेंस में हमने इफ़ का इस्तेमाल किया है। If we had some oranges का मतलब है अगर हमारे पास कुछ संतरे होते। ये सेंटेंस एक्चुअली एक सेकंड कंडीशनल सेंटेंस है। तो अक्सर सेकंड कंडीशनल बनाने के लिए हमें could की ज़रूरत पड़ती है या फिर वुड की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पर हमने कहा है अगर मेरे पास कुछ संतरे होते मैं तुम्हारे लिए जूस बना देता। और सेकंड कंडीशनल वो सिचुएशन होती है जहाँ पर हम रियलिटी को बदल नहीं सकते हैं और रियलिटी को बदलना बहुत मुश्किल होता है। और ऐसी ही कुछ ये सिचुएशन है जहाँ पे हमारे पास संतरे नहीं हैं और हम जूस नहीं बना सकते हैं। वेल, इसी के साथ हम लेसन के एंड में पहुँच गए हैं जहाँ पे आज आपने सीखे हैं different uses of can and could. आपने ये देखा कि इन दोनों में फ़र्क क्या है और किन अलग-अलग सिचुएशंस में हम can और could को यूज़ कर सकते हैं। वेल आई होप ये डाउट क्लास आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रही हो और आज आपकी जो कन्फ्यूजन थी can और could की वो सॉल्व हो गई है। अगर अभी भी आपके पास कुछ ऐसे सवाल हैं जिनका मैं जवाब नहीं दे पाई हूँ तो कमेंट्स में मुझे बताइएगा and I will try to reply and help you. So see you very soon in another video. Till then take care. Bye bye.